2014 के लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने एक तरफा जीत दर्ज कर पूरे राजस्थान में भगवा रंग फहरा दिया था, लेकिन इस बार लोकसभा चुनाव में यहां से बहुजन समाज पार्टी चुनावी समीकरण बिगाड़ने की स्थिति में नजर आ रही है, क्योंकि बहुजन समाज पार्टी ने अभी तक जिन सीटों पर अपने प्रत्याशी उतारे हैं वो चेहरे ऐसे हैं जो कुछ सीटों पर बीजेपी को तो कुछ सीटों पर कांग्रेस को परेशान कर सकते हैं। इस वजह से इस बार यहां त्रिकोणीय संघर्ष होने की पूरी संभावना है। बीएसपी के रणनीतिकारों को लोकसभा चुनाव में पहली बार राज्य से जीत की आस भी है। राज्य की राजनीति में लंबे समय से सक्रिय बहुजन समाज पार्टी ने कुछ साल में उतार चढ़ाव भी देखा है, लेकिन अभी तक लोकसभा चुनाव में बीएसपी का राजस्थान से कोई सांसद नहीं चुना गया है। चुनाव की घोषणा के बाद 19 सीटों पर प्रत्याशियों की घोषणा करने वाले बीएसपी के छह विधायक 2018 के विधानसभा चुनाव के दौरान जीतने में कामयाब हुए थे। माना जा रहा है कि लोकसभा चुनाव में बहुजन समाज पार्टी की मौजूदगी से कांग्रेस और बीजेपी की टेंशन बढ़ सकती है। जयपुर शहर से पूर्व आईएएस रहे उमराव सालोदिया मैदान में है। अनुसूचित जाति वर्ग से आने वाले सालोदिया ने सेवा में रहते हुए ही बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इस्लाम कबूल किया था। माना जा रहा है कि सालोदिया एससी और माइनॉरिटीज के वोट ले सकते हैं। ऐसा हुआ तो कांग्रेस को ज्यादा नुकसान होगा। जोधपुर से आईपीएस रहे पंकज चौधरी की पत्नी मुकुल पंकज चौधरी को टिकट मिला है। अनुसूचित जाति से ताल्लुक रखने वाली चौधरी एससी वोटों में सेंध लगा सकती है।